तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel total learning में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग फिर से हिंदी के VVI ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करने वाले, जो कि आपके Paramedical के entrance exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो I hope आप सभी लोग तैयार होंगे हमारे साथ इस टेस्ट को देने के लिए, एमसीक्यू क्वेश्चन को करने के लिए। दोस्तों, जैसा कि मैंने टेलीग्राम पे आपको पहले ही बता दिया था, इन्फॉर्म कर दिया था कि आज हम लोग हिंदी के क्वेश्चंस को करने वाले हैं। तो दोस्तों, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और Telegram channel से यार नहीं जुड़े तो जल्दी से जाकर के Telegram channel पे जुड़ जाओ, वहां पे आपको स्टडी मटेरियल, साथ में प्रत्येक क्लासेस का नोटिफिकेशन और एक्स्ट्रा मटेरियल भी दिया जाता है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं। और डेली क्लास का टाइमिंग आप सभी को पता होगा आठ बजे शाम में होता है। तो आप सभी लोग पूरे काम को निपटाकर हमारे साथ बैठिए। इससे क्या होगा, पूरा काम को निपटाने से आप लोग निश्चिंत होकर के बैठिएगा और सारे क्वेश्चन आपके दिमाग में फ्रेश फ्रेश होकर के जाते जाएंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं दोस्तों। जल्दी से एक बार इस लिंक को आप सभी लोग तेजी से शेयर कर दीजिए, जल्दी से एक बार तेजी से शेयर करिए। और क्लासेज सीरीज आप लोगों को पता होना चाहिए, थंबनेल पे आपको क्लास का सीरीज दिख रहा होगा। यहाँ पे मैं क्लास का सीरीज नहीं लिखता हूँ कि पहला है या दूसरा है या तीसरा है, मेरे अनुमान से पांचवा होगा। ठीक है, अब कोई भी हो, अब आप लोग मिलाते चलना। चलिए रेडी हो जाइए। क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आ रहा है। कहता है दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन, हिंदी भाषा में बोलियों की संख्या है। ठीक है, हिंदी भाषा में दोस्तों जो बोली होती है उसकी संख्या कितनी है जो पॉपुलर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है पंद्रह, ऑप्शन नंबर बी है पच्चीस, ऑप्शन नंबर सी है अट्ठारह, ऑप्शन नंबर डी है बाईस। देखिए बोली किसको कहते हैं ये समझ लीजिए आप सभी लोग, तो आपको यहाँ पे हिंट्स मिल जाएगा जवाब देने के लिए। किसी क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को हम लोग क्या कहते हैं, बोली कहते हैं। ठीक है, किसी क्षेत्र में, यानी कोई छोटा सा क्षेत्र है वहां पे कोई भी भाषा यूज कर रहे हो वो आपका क्या हो जाएगा, बोली हो जाएगा। अब बता दो आंसर। हाँ जी, क्या होगा राइट आंसर दोस्तों? जो लोग आंसर कर रहे हैं वो लोग देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या हो जाएगा right answer, option number C इसका राइट हो जाएगा अट्ठारह को। बहुत अच्छा, जो लोग सही बता रहे हैं उनका राइट है जी। हाँ जी, ठीक है, सी बता रहे हैं उनका राइट है। क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठारह क्या है हिंदी भाषा में बोलियों की संख्या। ठीक है, हिंदी भाषा में ऐसे बहुत सारे बोली हैं। भारत में कुल अट्ठाईस राज्य हैं और साथ में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, आठ केंद्र शासित प्रदेश है, तो सोच लीजिए सभी क्षेत्रों में अलग अलग, अब इसमें भी क्षेत्र होंगे, अलग अलग क्षेत्र होंगे तो सबका अलग अलग भाषा होगा। जिसमें दोस्तों हिंदी जो भाषा है उसमें कितने अट्ठारह हैं और वो कौन कौन है ये भी याद कर लो, एक बार सुन लो, एक बार सुन लो। जैसे अवधी, ब्रज भाषा, कनौजी, बुंदेली, बघेली, हरौली, भोजपुरी, हरियाणवी, राजस्थानी, छत्तीसगढ़ी, मालवी, नागपुरी, खोरठा, पंचगर, पंचपरगनिया, फिर आपका हो जाएगा कुमाऊनी, मगही। ठीक है, ये सभी क्या है हिंदी की कुछ प्रमुख बोलियां जो आपको मैंने बताया है। तो I hope आप सभी लोग सुने होंगे। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर दो आपके स्क्रीन पे आ गया, कहता है सदाचार में कौन सा संधि संधि है? हाँ जी, संधि कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने, ऑप्शन नंबर व्यंजन संधि, ऑप्शन बी है विसर्ग संधि, ऑप्शन नंबर सी है, सॉरी ऑप्शन नंबर बी है स्वर संधि और ऑप्शन नंबर सी है विसर्ग संधि, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। सदाचार में कौन सा संधि है? फटाफट आप सभी लोग कमेंट करके बताओ और जल्दी से अभी तक से यार लिंक को शेयर और लाइक नहीं किए वीडियो को तो लिंक को शेयर और वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से। तो चलिए दोस्तों इसका क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। सदाचार है ना, सदाचार का आपको इस तरह के क्वेश्चन को मैंने बताया, पहले विग्रह करो। सदाचार को हम लोग लिखते हैं दोस्तों सत जोर आचार। क्या लिखते हैं? सत जोर आचार। ये तो विग्रह हो गया। अब मैंने बताया था जहां पे भी हलंत दिख जाए ना, विग्रह करने के बाद वो कहाँ चला जाएगा? व्यंजन संधि में, ठीक है। और स्वर वर्ण दिखे तो स्वर संधि में, अगर विसर्ग दिखे तो विसर्ग संधि में। आपको हलंत दिख रहा है, कहाँ जाइएगा आप सभी लोग? जो लोग जो लोग ऑप्शन नंबर ए आंसर कर रहे हैं बहुत अच्छा उनका राइट है, ठीक है। क्या हो जाएगा? व्यंजन संधि हो जाएगा, ठीक है जी। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा है दोस्तों, फटाफट रेडी हो जाइए। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है सुख दुख में कौन सा समास है? ये क्वेश्चन समास का है। चलिए ऑप्शन नंबर ए है द्वंद्व समास, ऑप्शन नंबर बी है द्विगु समास, ऑप्शन नंबर सी है अव्ययी भाव समास, ऑप्शन नंबर डी है कर्मधारय समास। देखिए बहुत ही आसान सवाल है दोस्तों, बहुत ही आसान सवाल है और ऐसा ही क्वेश्चन आपका paramedical के एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जाता है। सुख दुख में कौन सा समास है, जल्दी से बताइए तो। हाँ जी, क्या होगा दोस्तों राइट आंसर? बहुत अच्छा, जो लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है, द्वंद्व समास। याद रखिएगा क्या होगा, द्वंद्व समास। बहुत अच्छा, देखिए अब इसका थोड़ा बहुत डेफिनेशन बता देता हूँ इन सभी का। देखिए देखिए यहाँ पे कहता है द्वंद्व समास है ना, द्वंद्व समास में क्या होता है, दोनों पद प्रधान हो। देखो सुख भी प्रधान है और दुख भी प्रधान है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति के जीवन में यदि सुख होता है तो उसके जीवन में दुख भी होता है। अगर कोई एक चीज रहे तो वो जीवन चलने वाला नहीं है। जैसे मैं इसी का एक और जैसे मैं जैसे माता पिता, ठीक है, माता पिता का आप लोग नाम सुनेंगे, क्वेश्चन में आपका आता है paramedical में कि माता पिता कौन सा समास है, तो आपको याद है दोनों पद प्रधान है, माता भी प्रधान है और पिता भी प्रधान है, यानी कि दोनों के दोनों के रहने के बाद जीवन अच्छा चलेगा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, द्विगु द्वंद्व समास। अब द्विगु क्या कहता है, द्विगु को थोड़ा बहुत समझ लीजिए। द्विगु कहता है कि जिसके आगे में संख्यावाचक हो उसको हम लोग द्विगु कहेंगे, ठीक है, समझिएगा। संख्यावाचक कहने का मतलब पंच, पंच परमेश्वर के बारे में आप लोग जानते होंगे, पंच परमेश्वर, ठीक है, ये कौन सा समास हो गया? देखिए पंच आ गया ना, तो पंच से आपको याद आ रहा होगा पांच, ठीक है, पंचांग उसमें भी पांच आ रहा है, ठीक है। जहां पे आगे में आपको संख्यावाचक दिखे तो वो आपको टिक कर दीजिए क्या, द्विगु समास, ठीक है। और अव्ययी भाव मतलब जिसका कोई अर्थ ना निकले, जैसे यथाशक्ति हो गया, फिर कुर्ती हो गया, इस तरीके से जो ऐसा वर्ड हो जिसका कोई अर्थ ना निकले वो अव्ययी भाव समास में। और कर्मधारय आप लोग जानते होंगे, पहला वर्ड यानी कि प्रथम पद जो अंतिम पद होगा उसकी विशेषता बताता हूँ। जैसे कमल नयन, यानी कि नयन जो है दोस्तों, यानी आंख हमारा जो कमल के समान है, तो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, कर्मधारय। यानी कि द्वितीय पद की विशेषता प्रथम पद बताता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, कर्मधारय, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर रेडी हो जाइए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन पे आ रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन पे आ गया, कहता है तालाब का पर्यायवाची शब्द क्या है। चलिए जी फटाफट आंसर करिए, तो तालाब का पर्यायवाची शब्द क्या है। और दोस्तों आप लोग हमारे साथ प्रतिदिन आठ बजे मुश्किल से दोस्तों तीस मिनट का क्लास चलता है, तीस मिनट से ज़्यादा क्लास नहीं चलता है। और इस तीस मिनट में आपको paramedical में दोस्तों बहुत अच्छा रैंक कर सकते हो, तो आप लोग तीस मिनट हमारे साथ स्पेंड कर सकते हो, खर्च कर सकते हो, ठीक है। तीस मिनट खर्च करो और फिर उसके बाद देखना कि हम तीस मिनट के लायक थे या नहीं थे। बहुत सारे विद्यार्थी लोग ईमानदारी पूर्वक नहीं बताते। यार ईमानदारी पूर्वक बताओ कि आपने कितना में कितना सही किया। पंद्रह का रहता है, पंद्रह में कोई बच्चे कहते हैं छः गो सही होता है ना, तो वो भी कह देते हैं कि पंद्रह में पंद्रह आया। ऐसा नहीं करो, इससे तुम मुझे नहीं धोखा दे रहे हो, तुम अपने आप को धोखा दे रहे हो। यहाँ पे तो यार पंद्रह में पंद्रह ले आओगे, लेकिन जो एग्जाम होगा मेन में उसमें तो जा करके फंस जाओगे, ठीक है। तो यही देख करके, रिजल्ट देख करके मैं वीडियो में एक्सप्लेन करता हूँ कि किस बच्चे को कैसा चाहिए, तो आप लोग सही लिखोगे तो ज़्यादा मेरे को दिक्कत नहीं होगा परेशानी को आप लोग की खोजने में, कि आप लोग मेरे को बता दोगे परेशानी तो उस तरीके से आपको वीडियो लाऊंगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका तालाब का पर्यायवाची शब्द कौन सा हो जाएगा दोस्तों। बहुत अच्छा ऑप्शन नंबर डी बता रहे सभी लोग, क्या हो जाएगा, यह सभी, ठीक है। देखिए तालाब का जो पर्यायवाची शब्द होता है दोस्तों वो तड़ाग भी होता है, सर भी होता है और कासार भी होता है, ठीक है। तो ये तीन गो से तो आपको कुछ नहीं होने वाला पर्यायवाची शब्द में। और बता देता हूं, जैसे सरोवर, ठीक है, सरोवर, ठीक है, सरोवर हो गया, जलाशय हो गया, पुष्कर हो गया, पोखरा हो गया, जलवान हो गया, सरसी हो गया, ताल हो गया, सब याद रखना, ठीक है। क्या क्या हो गया, तड़ाग, सर, कासार, सरोवर, ताल, सरसी, जलवान, पोखर, पुष्कर, जलाशय, ठीक है। क्या हो जाएगा right answer option number D जो बता रहे हैं, बहुत अच्छा उनका राइट है जी। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर।
देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है दोस्तों, आकर्षण का विलोम शब्द बताइए। देखिए आकर्षण का विलोम शब्द क्या होगा, जल्दी से बताइए। विलोम शब्द यानी कि उल्टा शब्द क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए है प्रेम, ऑप्शन नंबर बी है घृणा, ऑप्शन नंबर सी है विकर्षण, ऑप्शन नंबर डी है संकर्षण। क्या होगा राइट आंसर? कमेंट में बताइए तो जल्दी से आप सभी लोग। तो क्या होगा दोस्तों राइट आंसर? सभी लोग सभी लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं, बहुत अच्छा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा विकर्षण, ठीक है। आकर्षण का उल्टा क्या होता है दोस्तों? विकर्षण, ठीक है। आकर्षण मतलब नजदीक की ओर आना, विकर्षण मतलब दूर भागना। इसी तरीके से यदि क्वेश्चन में आ जाए कि प्रेम का विलोम शब्द क्या होगा, ठीक है, प्रेम का विलोम शब्द क्या होगा पूछता है, बताइए तो जल्दी से, प्रेम का विलोम शब्द क्या होगा? यहाँ पे विलोम शब्द बताइए तो क्या होगा? हाँ जी, हाँ दोस्तों, क्या होगा राइट आंसर? बहुत अच्छा, घृणा हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर बी में भी आपको आंसर दिख रहा होगा घृणा, ठीक है। अगर घृणा का विलोम शब्द क्या आ जाए तो आप लोग प्रेम को कह सकते हो, दोनों ही एक दूसरे का विपरीतार्थक शब्द है, ठीक है। तो यानी कि दोनों एक दूसरे का उल्टा है, तो दोनों का अगर विलोम शब्द पूछे तो ये वाला इसका पूछेगा तो ये हो जाएगा और इसका पूछेगा तो ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके स्क्रीन पे आ रहा है, कहता है क्वेश्चन नंबर सिक्स दोस्तों, चक्र धारण करने वाला होता है। देखिए ये अनेक शब्द का एक शब्द आ गया, ठीक है। कहता है चक्र धारण करने वाला होता है, यानी कि चक्र धारण करने वाले को हम लोग एक शब्द में क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है चक्रेश, ऑप्शन नंबर बी है चक्रधर, ऑप्शन नंबर सी है चक्रेशु, ऑप्शन नंबर डी है चक्रक, ठीक है। चक्र का क्या कहते हैं जल्दी से बताइए तो। चलिए हाँ जी, क्या हो जाएगा राइट आंसर दोस्तों? चक्र को धारण करने वाला क्या कहलाता है दोस्तों? चक्रधर कहलाता है, ठीक है। चक्रधर का ही मतलब होता है कि चक्र को धारण करने वाला। और इसका एक और इस तरीके से भी क्वेश्चन आ जाएगा कि चक्र धारण करने वाला कौन सा समास है, ठीक है। समास में अगर आ जाएगा तो आप लोग कैसे बताइएगा, जल्दी से बताइए तो। एक इसका कौन सा समास है, चक्र को धारण करने वाला कौन सा समास है, जल्दी से बताइए। हाँ जी, क्या हो जाएगा दोस्तों? चक्र को धारण करने वाला अर्थात विष्णु, ठीक है। भगवान विष्णु को आप लोग जानते होंगे कि जिनके हाथ में चक्र होता है तो वो कौन सा समास हो जाएगा? विश्व में एक ही है, ठीक है, विश्व में एक ही है, यानी कि बहुव्रीहि समास हो जाएगा। तो इस तरीके के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवन की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पे आके कहता है उल्लुक का तद्भव रूप क्या होगा, ठीक है। उल्लुक का तद्भव रूप क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए है उल्लुक, ऑप्शन नंबर बी है उल्लू, ऑप्शन नंबर सी है उलोक, ऑप्शन नंबर डी है अलोक। क्या होगा जल्दी से बताइए आप सभी लोग।
तो चलिए यहाँ पे देखिएगा सभी लोग राइट आंसर। उल्लू का तद्भव रूप पूछ रहा है, ठीक है। तद्भव रूप क्या होता है दोस्तों? उल्लू होता है, ठीक है। अगर उल्लू का तत्सम रूप पूछे, ठीक है, तत्सम रूप पूछे तो आपको क्या मारना है? उल्लू को मारना है, ठीक है। एक दूसरे का उल्टा होता है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ से आपको दो क्वेश्चन हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कहता है उज्जवल में उपसर्ग बताइए। उज्जवल में कौन सा उपसर्ग है? ऑप्शन नंबर ए है उत, ऑप्शन नंबर बी है उप, ऑप्शन नंबर सी है अति, ऑप्शन नंबर डी है आप। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से बताइए, उज्जवल में उपसर्ग बताएँ। हाँ जी, क्या होगा राइट आंसर? देखो क्या होगा राइट आंसर जल्दी से। हाँ जी, सभी लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, बहुत सारे विद्यार्थी लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं। हाँ जी, ऑप्शन नंबर ए ही राइट होगा, ठीक है। उज्जवल में कौन सा उपसर्ग है? उत। अब इसको कैसे पता करें? तो सबसे पहले इसको पता करने के लिए आपको विग्रह करना पड़ेगा। जैसे उज्जवल का, उज्जवल का आप लोग जानते हो ये कहाँ पे आ जाएगा? व्यंजन संधि में, और व्यंजन संधि में हलंत होता है। जैसे उज्जवल को हम लोग कर सकते हैं दोस्तों, उत जोड़ ज्वल, ठीक है, उत जोड़ ज्वल को हम लोग करेंगे तो क्या हो जाएगा? उज्जवल। यहाँ पे कौन सा उपसर्ग आ रहा है? उत, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, है ना। कितना बढ़िया से आप लोग उपसर्ग को जान सकते हो। ऐसे उपसर्ग वाला उतना हार्ड नहीं पूछा जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन आपके स्क्रीन पर दोस्तों, मुहावरा का अर्थ वाला आ गया है। कहता है खून खौलना का अर्थ क्या होगा? देखिए खून खौलना का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए है सांस तेज होना, ऑप्शन नंबर बी है थक जाना, ऑप्शन नंबर सी है गुस्सा होना, ऑप्शन नंबर डी है विवेकहीन होना। क्या होगा? फटाफट आंसर बताइए आप सभी लोग। हाँ जी, क्या होगा? बहुत अच्छा, हाँ सभी लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं, बहुत अच्छा। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी? बहुत गुस्सा होना, ठीक है। जो लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे हो बहुत अच्छा, उनका राइट है, बहुत गुस्सा होना। क्या होगा? खून खौलना यानी कि बहुत गुस्सा होना इसका अर्थ कहलाता है दोस्तों। इसका right answer option number C हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर दस की ओर बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा स्पीड रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर दस कहता है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए। देखिए शुद्ध वर्तनी वाला आएगा ही आएगा एक क्वेश्चन, तो आप सभी लोग को इस पे बहुत ज़्यादा कमांड रखना है। तो पाँच नंबर एक क्वेश्चन आपको दिलाएगा दोस्तों, तो पाँच नंबर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। चलिए ऑप्शन नंबर ए पूर्ण विचार, ऑप्शन नंबर बी है पूर्ण विचार, ऑप्शन नंबर सी है पुनराविचार, ऑप्शन नंबर डी है पुनः विचार। तो देखिए इसमें कौन सा पूर्ण विचार का सही शब्द है, इसको देखिए आप सभी लोग।
हाँ जी, हाँ जी, क्या होगा? देखिए शुद्ध वर्तनी कर रहा है यानी कि शुद्ध शब्द, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा राइट आंसर दोस्तों? तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है। पूर्ण विचार कुछ इस तरीके से लिखा जाता है, आप सभी लोग देखे होंगे कहीं बुक पे या कॉपी पे या आप ही लोग लिखते होंगे तो ऑप्शन नंबर ए के जैसा लिखते होंगे, ठीक है, ना कि इसके जैसा, ऑप्शन नंबर बी, सी और डी के जैसा, ठीक है। तो ये तीनों गलत है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। बहुत अच्छा, ऑप्शन नंबर ए जो बता रहे हैं उनका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है दोस्तों, हा राम हा प्राण प्यारे जीवित रहूँ किसके सहारे। ये पूछ रहा है ये क्या है, रस है, ठीक है, क्या है, रस है, और इसमें कौन सा रस दिया गया है। आपको मैंने बताया था कि टोटल कितने रस हैं उसके बारे में। देखिए उस रस में से भक्ति रस है, ऑप्शन नंबर ए कहता है भक्ति रस, ऑप्शन नंबर बी है करुण रस, ऑप्शन नंबर सी है रौद्र रस, ऑप्शन नंबर डी हास्य रस। कौन सा रस है, क्या होगा जल्दी से बताइए, कौन सा रस होगा? हाँ जी, क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी जो बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है, क्या हो जाएगा, करुण रस, ठीक है। ये जो वाक्य आपको दिख रहा है, हा राम हा प्राण प्यारे जीवित रहूँ किसके सहारे, तो आप लोग वो ये पढ़ने के बाद अर्थ तो आपको ऐसे ही पता लग गया होगा। और इसमें कौन सा व्याख्या हो रहा है दोस्तों, करुण का, यानी कि दया का व्याख्या हो रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इसका करुण रस हो जाएगा, ठीक है। और आपको मैंने बता दिया था टोटल ग्यारह गो रस होते हैं और ग्यारह में से ये चार गो ऑप्शन था जिसमें से बी वाला राइट हो गया। बहुत अच्छा, जो लोग बी बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह कहता है दोहे में कितने चरण होते हैं। देखिए दोहे में कितने चरण होते हैं, ऑप्शन नंबर ए दो, ऑप्शन नंबर बी है चार, ऑप्शन नंबर सी है छह, ऑप्शन नंबर डी है आठ। जल्दी से बताइए तो। हाँ जी, क्या होगा राइट आंसर? जो लोग दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बता रहे हो बहुत अच्छा, उनका राइट है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चार चरण में होता है, ठीक है। अब चार चरण में सोचिए कैसे होता है, इसको मैं बताता हूँ। देखिए दोहा आप लोग जानते हो, कबीर का दोहा, कबीर के दोहा को संग्रह को हम लोग क्या कहते हैं, पता है? पता है क्या कहते हैं बताइए तो। कबीर के दोहे को संग्रह को हम लोग क्या कहते हैं, मैं बता चुका हूं क्वेश्चन में, आप सभी को याद है कि नहीं एक बार बताओ तो कमेंट में। कबीर के दोहे को संग्रह को क्या कहते हैं, देखिए मैं लिख दे रहा हूं, कबीर के दोहे के संग्रह को क्या कहते हैं, बताओ जल्दी से।
हाँ जी, क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों। हाँ तो क्या हो जाएगा? बहुत अच्छा, बीजक कहते हैं। क्या कहते हैं? बीजक कहते हैं। उस बुक का नाम क्या है? बीजक, ठीक है, याद रखिएगा। अब जो दोस्तों ये होता है चार चरण में होता है, वाक्य दो ही रहता है, वाक्य दो ही रहता है। देखिए एक वाक्य ऐसे रहेगा और दूसरा वाक्य यहाँ पे एक लाइन डैश एक डबल डैश, ठीक है। और लेकिन चरण क्या होगा, इसमें एक लाइन का इतना दूर तक का अर्थ रहेगा, देखो एक लाइन इतना दूर तक रहेगा और दूसरा लाइन इतना दूर तक रहेगा, ये रहेगा, ये हो गया एक चरण, ये हो गया दो चरण, ठीक है। और फिर नीचे में दूसरा लाइन में ये तीन चरण और फिर इसके बाद ये डबल डैश खत्म, यानी कि चार चरण। पहले एक चरण का अर्थ निकालते हैं हम लोग, फिर दूसरे चरण का अर्थ निकालते हैं, फिर मिला देते हैं, और फिर इसके बाद तीसरे चरण का निकालते हैं, फिर चौथे चरण का निकालते हैं, फिर मिला देते हैं, और फिर जब इन चारों का निकल जाता है तो टोटल को मिला करके एक वाक्य का निर्माण करते हैं, जो कि हमको अर्थ बहुत अच्छा दिखाता है, ठीक है। समझ गए ना चार चरण कैसे होते हैं। चलिए क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। अब देखिए कृति वाला क्वेश्चन आएगा दोस्तों। अब कृति वाला यहाँ पर से याद रखने की जरूरत है आपको, ठीक है, याद रखने की जरूरत है। क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है मैला आंचल के लेखक कौन है। जो मैला आंचल है दोस्तों ये क्या है, कृति है, ठीक है, कृति है। और ये किसकी कृति है ये आपको बताना। ऑप्शन नंबर ए है Rajendra Prasad Bedi, option number B है Gurdayal Singh, option number C Phanishwar Nath Renu, option number D है भैरव प्रसाद गुप्त। क्या होगा राइट आंसर, जल्दी से बता दीजिए। देखिए आपको नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप यहां से याद कर सकते हो। याद करने सीखने आए दोस्तों, सीखेंगे। और अभी तक से यार लाइक वाला बटन नहीं दबाए तो लाइक वाला बटन दबाने में आप लोगों को कोई खर्चा नहीं जाता है, कोई पैसा नहीं लगता है, तो लाइक वाला बटन दिन दहाड़े दबा दो। शेयर तो करने के लिए कहूँगा नहीं, क्योंकि आप लोग तो बहुत ज़्यादा तेज़ विद्यार्थी लोग हो, शेयर कर देते हो, बहुत अच्छा, थैंक यू. चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए इसका राइट आंसर देख लीजिए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, मैला आंचल जो है वो फणीश्वर नाथ रेणु की क्या है, कृति है, ठीक है। इन्हीं ने ही लिखा था मैला आंचल। और जो दोस्तों वर्तमान में मैं बात करूं, जो मैला आंचल है इसका बयालीसवां संस्करण, ठीक है, बयालीसवां संस्करण राजकमल प्रकाशन के द्वारा आया है। आप लोग जाकर के उसको देख भी सकते हो। अब देखना नहीं, ज़्यादा पैसा खर्चा नहीं करना है, ठीक है। बयालीसवां संस्करण किनके द्वारा आ गया है, राजकमल, यानी कि अपडेट किए हैं मैला आंचल को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह आ गया, कहता है कमल का सॉरी कलम का सिपाही किसके लेखक है, ठीक है। कलम का सिपाही के लेखक कौन है, बहुत ज़्यादा मिस्टेक हो रहा है। चलिए कलम का सिपाही के लेखक कौन है, यानी कि कलम का सिपाही एक कृति कृति है दोस्तों, वो किनके है, कौन सा लेखक ये आपको पता होगा। इसका रिजल्ट आप सभी लोग हंड्रेड परसेंट मुझे दो, क्या होगा, बहुत अच्छा, क्या होगा दोस्तों, हाँ जी ऑप्शन नंबर ए जो बता रहे हैं उनका राइट है, बहुत अच्छा। क्या हो जाएगा, प्रेमचंद जी थे, ठीक है। कलम के सिपाही के लेखक कौन है, प्रेमचंद, याद रखिएगा प्रेमचंद, ठीक है। और इनका जन्म कब हुआ था, याद रखिएगा जन्म मैं पूछूंगा नहीं, अब बता दे रहा हूं, इकतीस जुलाई, ठीक है, इकतीस जुलाई उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पे? लहमी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन लास्ट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कहता है कर्म भूमि के लेखक कौन है? ये जितना आपको दिख रहा है ना बुक वाला कि इसके लेखक कौन है, इसके लेखक कौन है, तो ये आपको सारा कृति है। एक बुक के लिख दिए हैं तो अब दूसरका में क्या है? ऑप्शन नंबर ए है जैनेन्द्र, ऑप्शन नंबर बी है प्रेमचंद, ऑप्शन नंबर सी है कमल कमलेश्वर, ऑप्शन नंबर डी है राजेंद्र यादव। फटाफट आंसर बताइए आप सभी लोग, कर्म भूमि के लेखक कौन है? जिनको नहीं पता है दोस्तों वो लोग याद करिए, कहीं पे नोट कर लीजिए ताकि आपको याद हो जाए। जो लास्ट का तीन या चार क्वेश्चन आएगा ना वो आपको इसी पर आएगा, कृति पर, क्योंकि आपको पूरा कृति वाला हमको याद करवा देना है आपको, ठीक है। और धीरे धीरे याद करेंगे ताकि आपको पता भी ना लगे कि हम लोग पूरा कृति वाला याद कर लिए हैं। तो चलिए देखिए यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, कर्म भूमि के लेखक कौन है दोस्तों? तो ये भी, ये भी, ये भी ऑप्शन नंबर बी जो बता रहे हैं उनका राइट है, प्रेमचंद्र के द्वारा ही लिखा गया है, ठीक है। कर्म भूमि भी किनके द्वारा लिखा गया दोस्तों? प्रेमचंद के द्वारा ही, याद रखिएगा। चलिए जिनको नहीं याद है वो लोग याद कर लीजिए या कहीं पे नोट कर लीजिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।